मैं वारी पजीज आप लोग देख रहे हैं मुंबई ब्रेकिंग में लफ सेक्स धोका और मडर ऐसा एक मामला सामना है पाल गर का जहां पर एक नैना नाम की लड़की जो के फिल्म लाइन में काम करती थी एक अप आडिस वही उसकी फिल्म में एक और था जिसका नाम मनोर था जो के कॉस्टूम डिजाइनर था इन दोनों में वही काम करते करते आपस में प्यार हो गया प्यार में ये दोनों लगातार तक्रीबन पास साल से रिलेशन्शिप में थे जिसके बाद नैना मनोर पे मामला वापस लेने के लिए दबाओं बना रहा था लेकिन नैना पीछे नहीं हटी नैना के इंकार कर दिया just के बाता मनोर तो गुस्ते मैं के मनोर ने अपनी पत्नी के साथ मिल समय नैना के ही घर जाके नैना कीديrick कर दी तरास्पम को बता दे नैना की सेIRE में उसके घर में जाकि गुजरात के वलसार की खाड़ी में फेक दिया आपको बता दे ये मामला पूरा तब सामने आया जब नैना की बहन लगातार नैना से कॉंटेक्ट करने की कोशिश कर रही थी लेकिन नैना से कॉंटेक्ट नहीं हो रहा था जिसके बाद नैना की बहन ने पूलिस में मामला दर्श कराया और पूलिस ने इस मामले को संग्यान में लेते वे नैना की गुमशुदी की रिपोर्ट दर्श करने के बाद नैना की तलास शुरू कर दी लेकिन नैना कहीं नहीं मिली तब उनको पता चला कि वलसार में वलसार पुलिस को एक ऐसी बॉडी मिली है जो कि डिकंपोस थी तो वलसार पुलिस ने उसके अंतिम संसकार करा दिया लेकिन नैना के हाथ पे एक टैटू बना हुआ था जिसके कारण वलसार पुलिस ने नायग पलिस ने इन्वस्तिकिशन शुरू कर दी और जब नाया कुछ वर पहले ही मनो पे Gur जाता शुरू कर दी जिसमें मनो उरक के फीजवी वापस सूट केस लेता है जिसमें नैना की बॉड़ी थी अब इस मामले में पुलीस ने अरोपी मनोहर होसकी बीवी को हिरासत में लिया है और आगे की कारवाई कर रही है ऐसे और अपडेट के रहे हैं मेरे साथ आरिफ अजीत मुंबई प्रेकिंग उस से